हेलो दोस्तों, मैं हूं आपका बेयर, आपका फिर एक बार स्वागत करता हूं मेरे चैनल में जिसका नाम है दोस्तों इन्फो बेयर। दोस्तों आज अभी इस वीडियो में बात करेंगे हम लोग indigo के बारे में। indigo हम सबको पता है एक एयरवेज कंपनी है, काफ़ी अच्छा सर्विस देती है, काफ़ी बजट में लेकर के जाती है और रादर देन लोग काफ़ी अदर जो फ्लाइज है वहाँ से जाने से बेटर indigo में काफ़ी अच्छा जो है सर्विस की वजह से इस पर ट्रैवल होता है। और आज इस कंपनी ने दोस्तों यू वोंट बिलीव कि जो जून का क्वार्टर है, क्वार्टर वन में दोस्तों लगभग तीन हजार करोड़ का लॉस जो है वो पोस्ट किया हुआ है। रीजन वेरी क्लियर है, हम सब जानते हैं इसका रीजन कोरोना है। कोरोना पैंडेमिक की वजह से सब कुछ बंद है, कोई भी फ्लाइट नहीं उड़ रहा था, गवर्नमेंट ने बंद करके रखा था, प्लस पूरा ट्रैवल टूरिज्म बंद है, तो लोग वो जो आ, आ, क्या बोलते हैं उसके ट्रैवल के लिए फ्लाई करते हैं, टूर्स के लिए फ्लाई करते हैं, वो पूरा फ्लाई बंद है। बिजनेस वाले लोगों ने काफ़ी तरीके से सब कुछ चीज़ें जो है वो ऑनलाइन, फ़ोन, इंटरनेट वो सब पे लेकर के आ गए हैं, तो वो भी लोग काफ़ी कम फ्लाई कर रहे हैं उसकी वजह से। तो इतना सारा सीन जो क्रिएट हो रहा है उसकी वजह से हमें जो ये नंबर देखने को मिल रहा है लगभग तीन हज़ार के करोड़ के आसपास वो है। अब बात करेंगे थोड़े डिटेल में जाके कि एक्चुअली सिनेरियो क्या है। न्यूज़ थी दोस्तों के इंटर ग्लोबल एविएशन जो indigo की प्राइवेट माफ कीजिएगा पेरेंट कंपनी है, इन्होंने वेडनेसडे को पोस्ट किया था अपना लॉस जो लगभग 2844.3 करोड़ जो जून 30 तक था। अगर आप पिछले साल के क्वार्टर में इसको कंपेयर करोगे तो उस टाइम पे लगभग इनको 1203 करोड़ का प्रॉफिट हुआ करता था, जो इस साल में लगभग 3000 करोड़ के लॉस में टर्न हो चुका है। बहुत ही खतरनाक सिचुएशन में कंपनी, क्योंकि हमें और अभी तक पता भी नहीं है कि आने वाले टाइम में ये पूरा रिज्यूम कब होगा, कब ये लोग फ्लाई करना स्टार्ट करेंगे। काफ़ी सारी डेंजर सिचुएशन। लगभग 92% का जो है यहाँ पे पूरा लॉस ईयर ऑन ईयर हमें देखने को मिल रहा है। क्वार्टर की बात करेंगे तो लगभग 766 करोड़ का जो है ये लॉस है। और ऑपरेशन एयरलाइन कंपनीज जो है वो हेवीली अफेक्टेड है ड्यू टू गवर्नमेंट ऑर्डर। सब बात करेंगे सिर्फ यही कंपनी नहीं है, स्पाइस जेट के तो पूरे मतलब आप देख रहे हो हालत <laughs> बहुत खराब है उसकी। और भी गवर्नमेंट कंपनीज है, एयरवेज है, और भी काफ़ी सारी, मतलब सिर्फ इंडिया की बात नहीं कर रहा हूँ मैं, मैं ओवरऑल वर्ल्ड की बात कर रहा हूँ, क्योंकि कहीं से फ्लाई नहीं हो रहा है। बहुत ही लो नंबर ऑफ फ्लाइट्स हर जगह पे फ्लाई कर रही है and most of the domestic fly हो रहा है, इंटरनेशनल फ्लाई कुछ कंपनीज ने तो अभी भी स्टार्ट नहीं किया हुआ है। भारत ने भी अभी तक इंटरनेशनल फ्लाइट्स के लिए मेरे ख्याल से परमिशन नहीं दी है और इतने जल्दी देनी भी नहीं चाहिए, और अगर दिए भी दी तो भी थोड़ा मुश्किल हो जाएगा क्योंकि लोग जो है वो फ्लाई नहीं करेंगे, क्योंकि हर एक की सेफ्टी अपनी ओन प्रायोरिटी होती है। कहीं ना कहीं उसी इसमें कंपनी फंसी हुई है। लो कॉस्ट कैरियर माना जाता है indigo को, काफ़ी अच्छे रेट्स में जैसे मैंने पहले बोला लेकर के जाती है। इनके पास जो कैश बैलेंस है ना दोस्तों वो अभी लगभग साढ़े अठारह हज़ार करोड़ का है, जिसमें से साढ़े सात हज़ार करोड़ जो है ये लगभग फ्री कैश है और दस हज़ार नौ सौ बाईस करोड़ जो है ये रिस्ट्रिक्टेड कैश है। फ्री कैश वो होती है जो हम लोग इजीली स्पेंड कर सकते हैं, इजीली यूज कर सकते हैं। रिस्ट्रिक्टेड कैश वो होती है जो शायद अपने असेट्स में फंसी हो, आ, कहीं आपने उसकी प्लानिंग कर रखी हो, ऐसी कैश को रिस्ट्रिक्टेड कैश बोला जाता है। मैनेजमेंट ऑफ कैश ये बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाला है इस कंपनी के लिए, क्योंकि इनके हिसाब से देखिए पूरा रिज्यूम होने में, पैसेंजर्स वापस आने में और सब बिजनेस सेटल्ड होने में, बिजनेस अपने लेवल तक आने में लगभग 2024 साल शायद इनको आ जाए, क्योंकि जो इफेक्ट हुआ है वो बहुत ही बड़ा है। क्योंकि अगर कल स्टार्ट भी हो जाता है तो कंपनी को काफ़ी सारी चीज़ों को अरेंज करना है और वह सब अरेंज करने के बाद कंपनी को वो सारा लॉस क्लियर करना है, उसके बाद में कंपनी जो है वो प्रॉफिट की तरफ देखेगी। तो लगभग कंपनी के हिसाब से इसको 2024 आ जाएगा। अभी एविएशन इंडस्ट्रीज की क्राइसिस की बात करेंगे तो कैश बैलेंस जो है ये फिलहाल कंपनी की प्रायोरिटी बनी हुई है कि जितना भी कैश बैलेंस है वो जितना अच्छी तरह संभाला जा सके, मेंटेन किया जा सके और बहुत ही कम स्पेंडिंग उसमें से अगर कर सके तो सर्वाइवल मोड तक ये लेकर के जा सकता है उनको, क्योंकि अभी डिफिकल्टीज ख़त्म नहीं हुई है। अब इसका मेजर डिस्क्रिप्शन की बात करेंगे दोस्तों तो जो अपॉर्चुनिटीज़ होती है वो ऐसी मोमेंट में ही मिलती है कंपनीज को, जैसे उनको चांस मिलता है अपने प्रोडक्ट इंप्रूवमेंट करने का, कस्टमर प्रेफरेंसेस इंप्रूवमेंट करने का, कॉस्ट कम करने का और एम्प्लॉय एंगेजमेंट बढ़ाने का। अभी इनके हिसाब से जो रोनोजॉय दत्ता जो उनके सीईओ है, इनके हिसाब से भाई बहुत ही स्ट्रांग टीम जो है इन्होंने अपफ्रंट पे खड़ी की हुई है, बनाई हुई है, जो कि कंपनी को हेल्प करेगी कि इस क्राइसिस से बाहर निकले और एक स्ट्रॉन्गर कंपनी बन के ये इसमें से उभरे। और होपफुली हम लोग कोशिश करेंगे कि भाई आप लोग वो करो, क्योंकि कोई भी कंपनी जब बंद होती है या फिर डिफ़ॉल्ट हो जाती है तो उससे काफ़ी सारे लोग जुड़े होते हैं, उनके एम्प्लॉयज़ होते हैं, उनके इन्वेस्टर्स होते हैं, उनके ओनर्स, चलो ओनर्स तो बाद में पैसे कहीं ना कहीं से निकाल ही लेते हैं, बट एम्प्लॉयज़ जो है वो अनएम्प्लॉयड हो जाते हैं, इन्वेस्टर्स जो है वो बेचारे वापस से गरीब हो जाते हैं।
तो वो काफ़ी सारी चीज़ें डिफिकल्ट होती हुई दिख रही है यहाँ पे। देखिए अगर इस कंपनी की बात करेंगे तो इनके पास दो सौ चौहत्तर एयरक्राफ्ट है, जिसमें से लास्ट क्वार्टर में इन्होंने और बारह लिए थे। तो ऑपरेट की बात करेंगे तो 418 डेली फ्लाइट है, जो जिसमें चार्टर फ्लाइट्स भी आते हैं। और ड्यूरिंग क्वार्टर लाइक पिछले तीन महीने में इतनी सी फ्लाई हुई है। तो रिज्यूम की बात करेंगे तो देखिए डोमेस्टिक में से 56 डेस्टिनेशन जो है फिलहाल खुले हैं और इंटरनेशनल में 20 जगह पे अगर ये जा सकते हैं, ये ओपन है। तो अभी कौन से 20 है वो भी इम्पोर्टेंस रखता है, क्योंकि अगर वो कोई भी 20 है तो डिफिकल्ट हो सकता है। शायद यूएस है तो काफ़ी ज़्यादा फ्लाई वहाँ पे होता होगा, या चाइना होता होगा, मे बी जापान होता होगा। तो अगर हम कोलंबिया या फिर और छोटे छोटे कंट्रीज है जहाँ पे फ्लाई नहीं होता है पर फिर भी वहाँ पे ओपन है, तो कोई उससे मतलब नहीं बनने वाला है। अभी इसके कैपिटलाइजेशन की बात करेंगे तो फिलहाल इस पे जो लीज लायबिलिटी है दोस्तों वो है कुछ इक्कीस हज़ार एक सौ सतहत्तर और टोटल लायबिलिटी की बात करेंगे तो लगभग साढ़े तेईस हजार करोड़ की कंपनी के ऊपर लीज लायबिलिटी है, यानी कि डेट है। तो वो बहुत ही मुश्किल वाला काम यहाँ पे हो जाने वाला है। इसलिए उन्होंने शायद 2024 बोला था कि ये सब लगभग सब क्लियर करने में, ये करने में और एक लायबिलिटी को अपने एक लाइन में लगाने में उनको शायद 2024 आ सकता है। और डिफ़िकल्टीज काफ़ी और शायद बढ़ सकती है एविएशन कंपनीज के लिए, क्योंकि ये तो थी ऊपर ऊपर वाली बात, फिर प्लेन्स का मेंटेनेंस और काफ़ी सारी चीज़ें होती है जिनकी लायबिलिटीज़ भी शायद अभी बढ़ रही होगी, क्योंकि फ्लाई नहीं हो रहे हैं और जो खड़े चीज़ें हैं उनका मेंटेनेंस भी करना है, एम्प्लॉयज़ को सैलरी भी देना है। इसलिए शायद उन्होंने कहा कि जो कैश रिजर्व्स है वो उनकी प्रायोरिटी बना हुआ है, क्योंकि उसमें से कम से कम जो है वो पैसा अभी फ़िलहाल तो जाना चाहिए। उसमें से जितना ज़्यादा पैसा जाएगा उतना और कंपनी का जो है वो डिफ़िकल्टी होता जाएगा, डिफ़िकल्ट कंपनी को बेयर करना। प्लस इसका इम्पैक्ट कंपनी के स्टॉक मार्केट में भी दिखना चालू अगर हो जाता है तो बहुत बड़ी मुश्किल यहाँ पे कंपनी के लिए दोस्तों खड़ी हो सकती है। यह था मेरा पॉइंट ऑफ व्यू indigo के जो क्वार्टर वन के रिजल्ट आए हैं या फिर जो करंट सिचुएशन है। आप क्या सोच रहे हो कंपनी के बारे में मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा दोस्तों। तो डिस्कशन होगा वहाँ पे कुछ ना कुछ। और अगर वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा दोस्तों। Thank you very much.